हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ matar paneer. तो चलिए बनाते हैं matar paneer. मटर पनीर बनाने के लिए मैंने एक पैन में दो चम्मच तेल ले लिए हैं और इसमें डाल रही हूँ तड़के में धनिया साबुत और साथ में एक चम्मच जीरा। जीरा धनिया को चटकने देंगे। यहीं पर मैं ऐड कर दूंगी रफली कट किया हुआ प्याज, लहसुन और साथ ही मैं ऐड कर दूंगी इसमें टमाटर। इन सभी को मैं दो मिनट भून लूँगी। दो मिनट मैंने इसे कुक कर लिया है और ये हल्के से गल गए हैं। अब इसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। प्लेट में ट्रांसफ़र करने के बाद मैं इसे ठंडा कर लूँगी और मिक्सी में पीस करके महीन पेस्ट इसका मैं बना लूँगी। यहीं पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ बटर और साथ में डाल दूँगी मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच नमक। और अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी ये प्याज, टमाटर और लहसुन का बनाया हुआ पेस्ट और इसे भी मैं अच्छे से भून लूँगी इन मसालों के साथ। और अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर लूँगी। मसाले अच्छे से पक गए हैं। यहीं पर मैंने पानी ऐड कर लिया है और इसे मैं एक बॉयल आने दूंगी। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये मटर। मटर को मैंने बॉईल कर लिया था। ये मटर थोड़े से हार्ड थे इसलिए मैंने मटर को पहले ही बॉईल करके रख लिया था। इसमें भी मैं एक बॉयल आने दूंगी और यहीं पर मैं ऐड कर दूंगी ये पनीर। फ्रेंड्स, कुछ लोग matar paneer में पनीर को फ्राई करके डालते हैं। मैंने बिना फ्राई किए हुए पनीर ही इसमें ऐड किए हैं। आप चाहो तो पनीर को फ्राई करके भी डाल सकते हो। तो फ्रेंड, इसको मैंने पाँच मिनट कुक कर लिया था। यहीं पर अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक कटोरी क्रीम। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं या फिर आप घर में बनी हुई फ्रेश मलाई भी इसमें डाल सकते हैं।
तो फ्रेंड्स देख लीजिए, matar paneer बन करके तैयार है। फ्रेंड्स, अगर हम किसी भी सब्ज़ी में क्रीम यूज़ करते हैं तो फिर उसे हम थोड़ी देर रेस्ट पे छोड़ते हैं। रेस्ट में छोड़ने के बाद उसकी ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी बन जाती है तो हम इसे भी रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो यहीं पर मैं ऐड करने जा रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने रोस्ट कर लिया था और इसे क्रश करके मैं डाल रही हूँ सब्जी में। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, matar paneer बन कर के तैयार है। बहुत स्वादिष्ट matar paneer बनता है इस तरीके से। आप भी इसे ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसे लगभग 10 मिनट रेस्ट पे छोड़ा। इसकी ग्रेवी कितनी थिक लग रही है। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ अब आपको अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Bye bye.